Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ गरम मसाला। जी ये वो गर, वही गरम मसाला जो हर रेसिपी में डालती हूँ मैं। बहुत ही टेस्टी और बहुत इजी में बनेगा। चले बनाते हैं, लेट्स गो। सबसे पहले गैस पे मीडियम आंच पे ही कढ़ाई रखिएगा, एकदम मीडियम और मीडियम से धीमे आंच में ही कीजिएगा। उसको गर्म करने के बाद उसके अंदर दालचीनी, एक मुट्ठी भर दालचीनी, मतलब लगभग वन फोर्थ कप है, मुट्ठी भर दालचीनी डालिएगा। डाल के इसको पाँच दस मिनट तक हम लोग भूनेंगे एकदम धीमी आंच पर, थोड़ा इसका मसाले की खुशबू आने तक। ज़्यादा जलाना नहीं है, जस्ट मसाला की खुशबू आ गई तो इसको निकाल के साइड में रख देंगे। सबको ऐसा भून भून के साइड में रखते चलेंगे एक प्लेट में। फिर उसी कढ़ाई में ये फूल है, जावित्री फूल है, ये भी सब चार चार चम्मच ही ले रही हूँ, ये चार ले रही हूँ, चार पाँच ले रही हूँ, चार इलायची और इसके अंदर चार पांच तेज पत्ते, बिरयानी पत्ते बोलते हैं, और ये जायफल आता है, ये बहुत ही टेस्ट रहता है, इसको ज़रूर डालिएगा। इसको अभी सेगा, अब अक्खा अक्खा भून रही हूँ मैं। इसके बाद इसको भी पाँच दस मिनट ऐसा भूनिएगा, लेकिन देखिए पत्तों का कलर चेंज हो जाता है, इसलिए इसको थोड़ी देर ही भूनिएगा। पत्ते को निकाल देंगे हम लोग। फिर इस बाकी सब लोग को अच्छे से पाँच दस मिनट भूनेंगे खुशबू आने तक। और वो जायफल है जैसे भुन जाएगा उसको कूट के हम लोग मिक्सी में पीस लेंगे। देखिए पत्ते को निकाल देना ज़रूरी है, नहीं तो पूरे ये मसाला पीसने तक पत्ता काला हो जाएगा। इसे भी बस पाँच दस मिनट तक खुशबू आने तक भूनना है, अच्छे से भून लीजिए। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखिएगा। भून के फिर इसको हम लोग निकाल देंगे। देखिए जायफल लाल हो गया, बस इतना ही करना है, इससे ज़्यादा नहीं। बस ठंडा होने के बाद इसको कूट के हम लोग मिक्सी में डाल लेंगे। निकाल लेती हूँ मैं। फिर उसी कढ़ाई में चार चम्मच लौंग और चार चम्मच Kali Miri इसको डाल देंगे। पेपर को डाल के इसे भी पाँच दस मिनट तक खुशबू आने तक ही इसको भूनना है। ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से याद देख लीजिए और मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिख दूंगी आपके लिए, आप अच्छे से देख ले। जी जो जो four four one fourth cup use करें तो पूरा वन फोर्थ कप ही यूज़ कीजिए, जितना क्वांटिटी ले रहे सबको उतना ही लीजिएगा, बस धनिया थोड़ा ज़्यादा लेना है। देखिए इसको अच्छे से भून के इसको भी निकाल दिया। ये आधा कप जीरा है, आधा कप है, आधा कप से थोड़ा सा कम लेंगे तो भी चलेगा। इसको भी हम लोग धीमी आंच पे पाँच दस मिनट तक इसको भून लेंगे। आप सोच रहे होंगे सबको एक साथ भी भुना जा सकता है, जी हाँ भुना जा सकता है, लेकिन क्या होता है कि जायफल थोड़ा मोटा है और पत्ते देखिए जल गए थे, जल्दी लाल हो जाते हैं, तो इसलिए एक एक करके भून लोगे ना तो अच्छे से भून भी जाएंगे और फटाफट भी हो जाएगा। एक साथ भूनने बैठेंगे बहुत टाइम लगेगा। ये ये है धनिया, ये सबसे महँगे इंग्रेडिएंट्स है। इस धनिया को अभी एक कप ली हूँ मैं धनिया, आधा कप जीरा तो एक कप धनिया। इसे भी अच्छे से रोस्ट कर लीजिए। धनिया पाउडर डालती हूँ ना मैं, ऐसे इस तरह से धनिया भून के इसको पाउडर बना लेंगे तो धनिया पाउडर बन गया। और जीरा जैसे भुने थे हम, जीरा जीरा पाउडर को भी भून के पीस लेंगे तो बस जीरा पाउडर बने। बाहर इतना महंगा मिलता है और वो कैसे बनाते हैं वो हम लोग को पता भी नहीं, किस तरह का कैसे वाले इंग्रेडिएंट्स लेते हैं। देखिए, ये देखिए इस तरह से सब चीज़ भून के मैंने एक एक प्लेट में ले लिया। इसे पूरा ठंडा होने दीजिए। पूरा ठंडा होने के बाद ही इसको पीसिएगा, नहीं तो क्या होगा, उसका ऑयल रिलीज़ हो जाएगा और वो ज़्यादा दिन तक नहीं रहेगा, चिपचिपाहट हो जाएगा। देखिए पूरा ठंडा होने के बाद मैंने इसे पीस लिया है। ये घर का बना हुआ बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही हेल्दी गरम मसाला रेडी हो गया है। आपको अगर मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स करना तो बिल्कुल ना भूलें। कैसा बना आपसे भी ये गरम मसाला, ये हर डिश के लिए तैयार है। चिकन मटन ये सभी रेसिपीज़ के लिए तैयार है गरम मसाला। थैंक्स.